Hello and good morning my dear students, मैं हूं मुदिता और आप सभी का स्वागत है MuDita IAS WaRriors में। सबसे पहले आप सभी को भाई दूज की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आशा है आप सभी ने दिवाली बहुत अच्छे से मनाया होगा और ग्रीन दिवाली ग्रीन क्रैकर्स के साथ सेलिब्रेट किया होगा। चलिए, हमारा न्यू वीक स्टार्ट हो चुका है, यानी हमारा जो फेस्टिव वीक है वो जा रहा है और new week study week start हो चुका है। आज हम करेंगे worksheet number 56 of class 10th, वो भी Science की। तो Science में हमारा फिजिक्स का चैप्टर चल रहा था लाइट, यानी कि reflection and refraction of light, जिसमें हमने देखा था, मैं थोड़ा सा आपको रिकॉल करवा दूं क्योंकि बच्चे भूल जाते हैं पुरानी worksheet का कंटेंट। तो worksheet 54 एंड 55 में हमने क्या पढ़ा था, उसमें हमने पढ़ा था कि हमारे क्या होते हैं, कॉनकेव मिरर होते हैं, कॉनकेव और कॉन्वेक्स मिरर होते हैं। इसके बाद हमने पढ़ा था कि जो कॉनकेव मिरर होते हैं, कॉनकेव मिरर का इमेज फॉर्मेशन पढ़ा था कि अगर आप ऑब्जेक्ट को मिरर के अलग-अलग पॉइंट्स पे रखते हैं तो हमारी इमेज कहाँ-कहाँ फॉर्म होती है। इसी तरह हमने कॉन्वेक्स मिरर में भी इमेज फॉर्मेशन पढ़ा था। थोड़ा सा आपको रिकॉल इसीलिए करवा रही हूँ जिससे सारी चीज़ें आप कनेक्ट कर पाएँ। इसके अलावा हमने कुछ बेसिक टर्म्स पढ़ी थी कि जैसे कि प्रिंसिपल एक्सिस क्या होता है, फोकल लेंथ क्या होता है, सेंटर ऑफ कर्वेचर क्या होता है, ठीक है। ये सारी जो टर्म्स थी वो सारी मिरर से रिलेटेड है, लेंस से रिलेटेड है। तो ये सारी चीज़ हम डिस्कस कर चुके हैं। आज हम पढ़ने वाले हैं sign convention for spherical mirror और न्यू कार्टेशियन साइन कन्वेंशन। हम साइन कन्वेंशन पढ़ने वाले हैं। आप बोलेंगे साइन कन्वेंशन क्या होता है, तो देखिए न्यूमेरिकल जब आप करते हैं, अभी आपको ये टॉपिक पढ़ाया जा रहा है, उसके बाद आपको न्यूमेरिकल्स कराए जाएंगे। फिजिक्स है, ऑब्वियसली आपको न्यूमेरिकल्स दिए जाएंगे। तो जब न्यूमेरिकल करेंगे तो आपको बहुत सारा कंफ्यूजन होगा कि ऑब्जेक्ट को अगर आप ऊपर प्लेस कर रहे हैं, ऑब्जेक्ट को आप नीचे प्लेस कर रहे हैं, ऑब्जेक्ट यहाँ है यहाँ है, तो ऑब्जेक्ट के साथ जो उसकी फोकल लेंथ है, कर्वेचर है, उसका साइन पॉजिटिव होगा या नेगेटिव होगा। एक बार फिर से मैं समझा देती हूँ। जैसे कि फोकल लेंथ हो गई आपकी, फोकल लेंथ हो गई, कर्वेचर हो गया, तो उसकी कुछ वैल्यू होगी लाइक 15 सेंटीमीटर, 18 सेंटीमीटर सम वैल्यू। तो उस वैल्यू को आपको पॉजिटिव रखना है, नेगेटिव रखना है, प्लस होगी, माइनस होगी, वो सारी चीज़ें आपको इस साइन कन्वेंशन से समझ में आ जाएंगी। और क्वेश्चन जब आप इसके बाद क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो आपको पता चलेगा क्या चीज़ पॉजिटिव लेनी है, क्या नेगेटिव लेनी है। और ये चीज़ केवल मिरर में नहीं, लेंस में भी काम आने वाली है, ठीक है। तो आपको बहुत ध्यान से समझना है। और पहले हम मिरर पढ़ रहे हैं तो स्फेरिकल मिरर के बारे में ही साइन कन्वेंशन देखने वाले हैं। सबसे पहले, सबसे पहला पॉइंट है the object is placed to the left of mirror. Object हमारा कहाँ प्लेस होता है, लेफ्ट ऑफ द मिरर।
जो जो पॉइंट्स मैं यहाँ पे बताऊँ आपको इस इमेज से कंपेयर करके चलना है। देखिए ये आपकी जो है ये प्रिंसिपल एक्सिस है, जो लाइन खींची हुई है ये प्रिंसिपल एक्सिस है। मिरर आपको ये दिखा रखा है, कॉन्केव मिरर दिखा रखा है, ठीक है। ये आपके प्रिंसिपल एक्सिस पे ये जो रखा हुआ है ये आपका क्या है, हाइट अपवर्ड, मतलब ऊपर की ओर रखा हुआ है ऑब्जेक्ट, तो हाइट क्या होगी, ऊपर। नीचे की तरफ रखा हुआ है तो यहाँ पे क्या बन रहा है, इमेज बन रहा है डाउनवर्ड, ठीक है। तो जब भी कोई चीज़ ऊपर होती है तो क्या होगा, जब भी कोई चीज़ नीचे होती है इस एक्सिस से तब क्या होगा, ठीक है। डायरेक्शन ऑफ लाइट, हमेशा जो लाइट होती है कॉन्वेक्स, कॉन्केव मिरर की वो इस तरीके से इस डायरेक्शन में इंसिडेंट होती है। लाइट हमेशा जब रिफ्लेक्ट होगी तो इस डायरेक्शन में होगी। तो हमेशा जो आपका ऑब्जेक्ट प्लेस होगा वो क्या होगा, मिरर के लेफ्ट में। ये क्या है, लेफ्ट, और ये है राइट, तो हमेशा लेफ्ट में ही प्लेस होगा। Number two, all the distance parallel to principal axis measured from the pole of the mirror. जितनी भी डिस्टेंस आप मेजर करोगे, ठीक है, यहाँ पे ऑब्जेक्ट आपका यहाँ रखा है, यहाँ रखा है, यहाँ रखा है, कहाँ से डिस्टेंस मेजर करोगे, पोल से, कि पोल से जो इसकी दूरी है वही इसका क्या है, डिस्टेंस है। हमेशा डिस्टेंस कहाँ से मेजर करोगे, पोल से ही डिस्टेंस को आप मेजर करोगे। ये लेफ्ट है, ये राइट पार्ट है। थर्ड है the distance measure along direction of incident ray along X axis are taken positive and are measured against direction of incident ray are taken as negative. कोई भी लाइट जब फॉल होगी तो जो लाइट फॉल होगी अगर वो इस डायरेक्शन में फॉल हो रही है तो वो पॉजिटिव ली जाएगी, ठीक है, पॉजिटिव एक्स एक्सिस के पैरेलल होगी लाइट इंसिडेंट रे के। और अगर लाइट इंसिडेंट रे के अपोजिट डायरेक्शन में है, इस डायरेक्शन में जा रही है, तो वैल्यू कैसी होगी, नेगेटिव होगी। फोर्थ में बोला है distance measured above principal axis are taken positive. कोई भी वैल्यू या कोई भी डिस्टेंस आप इस प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर कहीं पे भी लेते हैं तो वो वैल्यू क्या होगी, प्लस होगी। Distance measured below principal axis are taken are negative. कोई भी वैल्यू अगर आप नीचे लेते हैं, आपको पता है इमेज फॉर्मेशन सारी हमारी नीचे होती है, तो कोई भी वैल्यू अगर आप नीचे लेते हैं तो वो वैल्यू हमेशा क्या होगी, माइनस होगी। आप इसको अपने ग्राफ से कंपेयर कर सकते हो। जो आप ग्राफ बनाते हो ना, उसमें क्या होता है, उसमें वो ये वाला, उसमें ग्राफ में भी तो आप इसी तरीके से करते हैं। ग्राफ में क्या करते हैं, उसमें भी यही करते हैं कि नीचे वाली वैल्यू क्या होती है, नेगेटिव होती है, ऊपर वाली वैल्यू पॉजिटिव। अब मैं फिर से एक बार रिकॉल करा देती हूँ। मिरर में हमेशा आपको अपने ऑब्जेक्ट को इस साइड में रखना है, लेफ्ट साइड में प्लेस करना है, ठीक है। लेंथ जो भी मेज़र होगी वो हमेशा पोल से मेज़र होगी। जो भी ऑब्जेक्ट, जो भी ऑब्जेक्ट लाइट फॉल होते हुए आप इस डायरेक्शन में दिखाएंगे वो वैल्यू पॉजिटिव होगी, लाइट की इस डायरेक्शन में दिखाएंगे वो नेगेटिव होगी। इसके अलावा ऑब्जेक्ट को जब भी आप ऊपर प्लेस करेंगे तो वो वैल्यू पॉजिटिव होगी, और प्रिंसिपल एक्सिस से अगर नीचे की तरफ अगर आप कोई भी लेंथ मेजर करेंगे तो वो वैल्यू नेगेटिव होगी, ठीक है।
अब इसके बाद हम और देख लेते हैं पॉइंट्स टू बी रिमेंबर। आपको कुछ पॉइंट्स रिमेंबर रखने की ज़रूरत है। वो पॉइंट्स क्या हैं? Number one points to be remember में है object distance U is always negative. जो ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस होता है यू, देखिए जो हमारा ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है उसे हम यू बोलते हैं और इमेज डिस्टेंस को हम क्या बोलते हैं, वी बोलते हैं। यू मतलब क्या है, ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस, और वी मतलब क्या है, इमेज, इमेज का डिस्टेंस। तो object distance always negative, object का जो डिस्टेंस है वो हमेशा नेगेटिव लेंगे। Focal length of concave mirror F always negative. Focal length जो होगी कॉनकेव मिरर की वो हमेशा क्या होगी, नेगेटिव होगी, और focal length of convex mirror is always positive. अगर ये तीन चीज़ आप याद रख लेते हैं तो आपका न्यूमेरिकल बहुत ईजिली सॉल्व हो जाएगा, आपको कन्फ्यूजन्स नहीं होंगे। तो आप ये समझ गए कि जो ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस है, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस को हमेशा नेगेटिव लेना है। कॉनकेव मिरर में फोकल लेंथ नेगेटिव ली जाएगी और कॉन्वेक्स मिरर में फोकल लेंथ पॉजिटिव ली जाएगी। अब मिरर फॉर्मूला कहते हैं, जो इतनी सारी चीज़ें आपको बताई जा रही है वो इसके लिए बताई जा रही है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, वीवीआई कर लीजिए इसे। ये क्या है, आपका मिरर फॉर्मूला है, वन अपॉन में एफ अपॉन में one upon V plus one upon U. यहाँ पे आपको वी का वैल्यू दे देगा, यू की वैल्यू दे देगा, बोलेगा फोकल लेंथ निकालिए, या फिर यू की वैल्यू दे दी, एफ की वैल्यू दे दी, बोलेगा वी की वैल्यू निकालिए। तो आपको ये फॉर्मूला रट लेना है। अप्लाई कैसे करना है वो हम न्यूमेरिकल में समझेंगे, ठीक है। वी यहाँ पे क्या होता है, इमेज डिस्टेंस, यू होता है object distance and F is the focal length of the particular mirror. तो ये आपका डिस्टेंस और फॉर्मूला हो गया, इसको आप याद रखेंगे। इसके बाद magnification of spherical mirror. Magnification क्या होता है स्फेरिकल मिरर में, वो चीज़ समझ लेते हैं। मैग्नीफिकेशन का मतलब क्या होता है बेटा, कोई भी चीज़ आपकी कितने गुना बड़ी दिख रही है, मैग्नीफाई होके दिख रही है। जैसे कि आप लोग लेंस लेते हैं ना, ऐसे हाथ में पकड़ने वाला होता है, ज्वेलर्स के पास देखा होगा, ठीक है, जो ऐसे छोटी छोटी चीज़ों को बड़ा करके देख रहे होते हैं, या फिर लाइब्रेरी में देखा होगा, सॉरी लेबोरेटरी में देखा होगा। तो उससे क्या होता है, हमारे कोई जो इतनी बड़ी चीज़ है वो इतनी बड़ी दिख रही होती है, मैग्नीफाई होके दिख रही होती है, तो वही होता है magnification. If the ratio of image height is object height, the formula of linear magnification of a spherical mirror. तो स्फेरिकल मिरर का फॉर्मूला क्या होता है, अगर हमारी हाइट क्या है, इमेज हाइट क्या है, ऑब्जेक्ट हाइट है, ठीक है। तो मैग्नीफिकेशन को हम एम बोलते हैं, इसका फॉर्मूला होता है एच टू अपॉन में H one equal to minus V upon में यू, यानी कि एच टू अपॉन में H one equal to minus V upon में यू। यहाँ पे वी क्या है, इमेज का हाइट, और ये क्या है, ऑब्जेक्ट का हमारा डिस्टेंस, और एच टू एच वन क्या है, ये भी हाइट्स हैं। तो ये यहाँ पे आपको दे रखा है important points. If M is negative image is real. ये मैग्नीफिकेशन का मतलब है कि कितने गुना, how many times your object will be आपका ऑब्जेक्ट कितना बड़ा दिख रहा है, कितने गुना बड़ा दिख रहा है इमेज में, वो होता है मैग्निफिकेशन। अब देखिए if M is negative image is real. अगर हमारी मैग्निफिकेशन की वैल्यू नेगेटिव आती है तो हमारी इमेज कैसी होगी, रियल इमेज होगी। If the M is positive, अगर हमारी एम की वैल्यू पॉजिटिव आती है तो हमारा ऑब्जेक्ट कैसा होगा, वर्चुअल होगा, ठीक है, एक्चुअल में नहीं होगा, वर्चुअल होगा। एम की वैल्यू वन आती है तो height of image and height of object बराबर होंगे। अगर एम की वैल्यू ग्रेटर देन वन आती है तो इनलार्ज्ड, बहुत बड़ी होगी वैल्यू, मतलब बहुत गुना बड़ा दिखाएगा। एक से छोटी आती है तो डिमिनिश्ड, बहुत छोटा स्मॉल साइज दिखेगा। Magnification for plane mirror always one, plane mirror के लिए मैग्निफिकेशन की वैल्यू ऑलवेज वन आती है। ये पॉइंट्स क्या है, इससे आपके वन मार्कर क्वेश्चन बन जाते हैं, एमसीक्यू क्वेश्चन, एमसीक्यू क्वेश्चन यहीं से बनाए जाते हैं। If M is positive and less than one, it is convex mirror. Positive और लेस देन वन है, that mean this is convex mirror. और positive and more than one है तो दैट इज कॉनकेव मिरर, ठीक है। तो ये हमारे जो थे सारे बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं न्यूमेरिकल के लिए। तो अगर आप ये समझ गए तो आप न्यूमेरिकल इजीली सॉल्व कर पाएंगे। अब आपके लिए प्रैक्टिस प्रॉब्लम है। प्रैक्टिस प्रॉब्लम में आपसे बोला है magnification for plane mirror is positive, what does it indicate. बोल रहा है कि मैग्निफिकेशन प्लेन मिरर के लिए, अभी हमने पढ़ा magnification of plane mirror is always one, तो magnification of plane mirror is one, ये क्या चीज़ इंडिकेट करता है। नंबर टू में बोला है प्रैक्टिस प्रॉब्लम्स है, if the magnification M minus one, अगर मैग्निफिकेशन एम क्या है आपका माइनस वन है तो name the mirror and characteristic of image, कैसा होगा इमेज और उसका करेक्टरिस्टिक बताना है। Identify the mirror and mention two characteristic of image if the magnification is this, अगर मैग्निफिकेशन इतना होगा तो वो मिरर कौन सा होगा, उसका क्या करेक्टरिस्टिक होगा। Identify the mirror if the magnification value is less than m, less m is less than one positive object. इसके बाद बोला है if v is ten centimetre, u is five centimetre, calculate the value of magnification, write characteristic image formed. तो यहाँ पे आपको एक न्यूमेरिकल भी दे दिया है, तो आपको ये पांच क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। तो मैं आपको क्वेश्चन सॉल्व कराऊंगी, उससे पहले आपके लिए क्या है, कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर मैसेज है, keep maintaining physical distance of six feet और टू यार्ड, आपको इतना डिस्टेंस मेंटेन करना है फॉर फाइट अगेंस्ट कोविड। चलिए सॉल्यूशन देख लेते हैं। पहले क्वेश्चन में आपसे बोला है magnification for plane mirror is plus one, what does it indicate. अभी हमने पढ़ा था कि अगर मैग्निफिकेशन की वैल्यू पॉजिटिव हो, नेगेटिव हो, प्लस वन हो, माइनस वन हो, तो कौन सा मिरर होता है, आप कैसे आइडेंटिफाई करेंगे और उसके क्या करेक्टरिस्टिक्स हैं वो भी आइडेंटिफाई कर सकते हैं, ठीक है, मैग्निफिकेशन वाले टॉपिक में। तो यहाँ बोल रहे हैं कि अगर आपका मैग्निफिकेशन का वैल्यू यानी कि एम की वैल्यू अगर प्लस वन होती है तो ये क्या बताता है, क्या दर्शाता है? तो magnification for plane mirror is plus one, it indicate that the size of image is equal to the size of object. यानी आपका जो इमेज साइज है सेम साइज आपका ऑब्जेक्ट का होगा। अगर ये टेन सेंटीमीटर है तो ये भी टेन सेंटीमीटर, ठीक है। जैसा हमारा अगर हम सेंटर ऑफ कर्वेचर पे ऑब्जेक्ट रखते हैं और जो इमेज फॉर्मेशन होता है वैसे ही बनेगा। प्लेन मिरर का प्लस वन का मतलब यही है कि ऑब्जेक्ट और इमेज का साइज सेम होगा। इस तरह के क्वेश्चन एमसीक्यू में आते हैं। क्वेश्चन नंबर टू में आपसे बोला है if the magnification M is minus one, name the mirror and characteristic of the image. अगर आपकी एम की वैल्यू माइनस वन है, मैग्नीफिकेशन माइनस वन है, तो वो कौन सा मिरर होगा, उसके क्या कैरेक्टरिस्टिक होंगे। तो हमने पढ़ा था कि अगर एम नेगेटिव होता है, ठीक है, नेगेटिव होता है तो वो कॉन्केव मिरर होता है। मैग्नीफिकेशन नेगेटिव आ रहा है, that mean this is concave mirror, क्योंकि ये आपका जो होगा ना कर्वेचर प्रिंसिपल एक्सिस, इमेज आपका इस साइड बनेगा, ठीक है। और अगर आपका इमेज राइट साइड बनता है तो वो वैसे भी कॉन्वेक्स मिरर हो जाता है। आप ऐसे ही जान सकते हैं कि इमेज अगर नीचे बन रहा है, माइनस में बन रहा है, तो वो कॉन्केव मिरर है according to sign convention. Characteristics क्या होंगे? The image is real and the image is diminished in size. देखिए हमने जो टेबल पढ़ी थी वहाँ से भी आप बता सकते हैं, साइन कन्वेंशन से भी बता सकते हैं। तो इमेज बनेगी रियल, डिमिनिश्ड साइज, और जो इमेज होगी वो इन्वर्टेड होगी, यानी उल्टी होगी। आपका ऑब्जेक्ट ऐसे रखा है, इमेज हमारी ऐसे बनेगी, ये होगी आपकी इमेज और ये होगा आपका ऑब्जेक्ट। तो real, inverted and diminished in size, ये आपका करेक्टरिस्टिक होगा। आंसर वन, आंसर टू। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इस तरह के बहुत सारे क्वेश्चन बनाए जा सकते हैं। थर्ड क्वेश्चन में बोला identify the mirror and mention two characteristic of image if the magnification M is plus six. अगर आपकी मैग्नीफिकेशन की वैल्यू प्लस सिक्स आ रही है तो आपको मिरर आइडेंटिफाई करना है और उसके करेक्टरिस्टिक्स लिखने हैं। तो again this is concave mirror, the focal length of mirror in this case should be greater than that the distance of object और डिस्टेंस, ठीक है। तो इसमें फोकल लेंथ जो है हमारी ज़्यादा है, ग्रेटर देन है ऑब्जेक्ट से, और यहाँ पे कॉन्केव मिरर है। करेक्टरिस्टिक्स क्या होगा? The image is virtual, image हमारी वर्चुअल बनेगी, image is erect and enlarge. ये होता है ना बिहाइंड द मिरर जब आपकी इमेज बनती है तो इनलार्ज होती है, बहुत बड़ी होती है, वर्चुअल होती है, मतलब एक्चुअल में एग्जिस्ट नहीं करती बट हम उसे इमेजिन करके पीछे बनाते हैं, तो दैट्स अ वर्चुअल इमेज। तो ये क्वेश्चन नंबर थ्री हो गया। क्वेश्चन फोर में आपसे बोला है identify the mirror if the magnification value is always m is less than one for any position of object. Object को आप कहीं पे भी रख दो, m की वैल्यू लेस देन वन ही आएगी। तो ये केस आपको रिकॉल करा दूं मैं, कॉन्वेक्स मिरर में हमने पढ़ा था कि अगर आप ऑब्जेक्ट, दो ही केस बनते हैं, ऑब्जेक्ट को मिरर के पीछे आप कहीं पे भी रख दीजिए, आपकी जो एम की वैल्यू है वो क्या होगी, लेस देन वन होगी।
तो this is convex mirror because the value of magnification is less than one for any position of the object. ठीक है, तो ये आंसर थ्री और फोर हो गया। यहाँ से आप कर सकते हैं या फिर आप हमारे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है टेलीग्राम का, उससे भी टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम जो है आपका प्ले स्टोर पे आपको मिल जाएगा, दिस इज़ द ऐप। ठीक है, आप डाउनलोड कर लीजिए, वहाँ पे MuDita IAS WaRriors सर्च करके कर सकते हैं या फिर डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है वहाँ से भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। उस पर सारे worksheet का सॉल्यूशन आपको एक ही जगह पे मिल जाएंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में बोला, ये एक न्यूमेरिकल दिया है आपको, इसमें बोला है if v is equals to ten centimetre, what is v? V is the size of बोल सकते हैं इमेज या फिर डिस्टेंस ऑफ इमेज, कहाँ से? पोल से। U क्या है? माइनस फाइव दे रखा है, दैट इज ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, आपने ऑब्जेक्ट जो रखा है उसका डिस्टेंस। कैलकुलेट मैग्नीफिकेशन, आपको मैग्नीफिकेशन निकालना है और करेक्टरिस्टिक लिखनी है जो इमेज बनेगी। तो यहाँ पे मैंने सॉल्व कर दिया आपके लिए। इमेज डिस्टेंस v कितना है? टेन सेंटीमीटर, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस u कितना है? माइनस फाइव सेंटीमीटर। मैग्नीफिकेशन का फॉर्मूला क्या होता है? माइनस वी अपॉन में u होता है। अगर आपको हाइट्स दे रखी हैं तो आप हाइट वाला लगा सकते हैं, बट यहाँ पे आपको v और u की फॉर्म में दे रखा है तो माइनस वी अपॉन में u। ठीक है, तो मैग्नीफिकेशन यहाँ पे v का रखा आपने टेन अपॉन में माइनस फाइव और ये फॉर्मूले का माइनस तो ऑलरेडी है, तो ये माइनस और ये माइनस क्या हो गया यहाँ पे प्लस हो गया, टेन अपॉन में फाइव, फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, तो m की वैल्यू कितनी आ गई प्लस का टू, यानी टू है और प्लस का टू है, तो आपका जो इमेज बनेगा वो टू टाइम्स, दो गुना बड़ा दिखेगा। ठीक है, यानी two times of the object, two times बड़ा दिखेगा। मैग्नीफिकेशन का मतलब होता है कितने गुना बड़ा दिखता है हमारा ऑब्जेक्ट। तो यह आपका सॉल्यूशन हो गया। करेक्टरिस्टिक्स लिखेंगे। करेक्टरिस्टिक्स ऑफ इमेज क्या होंगी? Magnification is greater than one so that the image is virtual. हमारा मैग्नीफिकेशन एक से ज़्यादा आ रहा है तो हमारी इमेज कैसी होगी? वर्चुअल होगी। The size of image is enlarged, जो हमारा साइज होगा इमेज का वो बहुत बड़ा होगा, इमेज बहुत बड़ा नजर आएगा। तो ये दो करेक्टरिस्टिक्स हैं और वो हमारा सॉल्यूशन है। इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। सारे सॉल्यूशन मैं आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड करा दूंगी, आप वहां से भी कर सकते हैं। सो गाइज, यहाँ पे हमने worksheet नंबर 56 सॉल्व कर ली है। बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है। आपको worksheet 54, 55, 56 अगर आपने पुरानी worksheet नहीं देखी है तो उसे प्लीज़ देख लो। मैंने पूरा बेसिक्स को बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है और मार्क्स स्कोरिंग चैप्टर है। आपको वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और कोई भी इनोवेटिव आइडिया अगर आपके मन में है और चैप्टर को लेके है या कोई डाउट है तो वो सब आप कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट worksheet में, तब तक के लिए बाय बाय।